Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Trident limited की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड, स्टैंडअलोन, कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। फर्स्ट क्वार्टर का आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, मिलियंस में नंबर है। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। इनकम है 1757.5 करोड़ का, मार्च 24 में 1700.4 करोड़ का और जून 23 में 1505 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 1655.5 करोड़ का, मार्च 24 में 1622.3 करोड़ का और जून 23 में 1383 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर का एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ है और ये एक्सपेंस इंक्रीज किया गया इन्वेंट्री में इस बार चार्ज किया 19 करोड़ का और रॉ मटेरियल कॉस्ट में भी चार्ज किया 882 करोड़ का, जिसके कारण ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 101.9 करोड़ का, मार्च 24 में 78 करोड़ का और जून 23 में 121.9 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 73.8 करोड़ का, मार्च 24 में 5.9 करोड़ का, जून 23 में 91.3 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 0.15 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का इनकम इंक्रीज है बट एक्सपेंस जो है बहुत ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट डाउन देखने को मिला है। Segment wise yarn, towel, bedsheets, paper and chemicals इन सभी को ऐड करके हुआ है, जो कि इनकम में इंक्रीज है बट प्रॉफिट में डाउनफॉल देखने को मिला है। अगर हम स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करें तो कंपनी का इनकम है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी का इनकम है 1749.6 करोड़ का, मार्च 24 में 1699.6 करोड़ का और जून 23 में 1478 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1648 करोड़ का, मार्च 24 में 1615.4 करोड़ का, जून 23 में 1357.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 101.5 करोड़ का, मार्च 24 में 84 करोड़ का और जून 23 में 120.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 73.5 करोड़ का, मार्च 24 में 64 करोड़ का और जून 23 में 90.3 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर डिक्रीज किया है। ईपीएस 0.15 रुपये क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज है। तो गाइस कंपनी का ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट में डाउन होने का रीजन ही है इसका मटेरियल कॉस्ट में एक्सपेंस होना और इन्वेंट्री में चार्ज करना, इसके कारण प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर में डाउन हुआ है। तो गाइस इसके बाद कंपनी के शेयर को थोड़ा बहुत ये ईयर ऑन ईयर की प्रॉफिट इंपैक्ट कर सकता है। रिजल्ट आया 515 में। शेयर की बात करें thirty seven point four six rupees पे कल आज क्लोज किया, 1.3% का प्रॉफिट है, 5 डे में 0.8% का लॉस है, 1 मंथ में 2.8% का लॉस है और 6 मंथ्स में 18% का लॉसेस है। कंपनी का शेयर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डाउन है और अगर हम देखेंगे तो 12 जून से कंपनी एक सपोर्ट लिया है, जो कि 7.4% का। और इसलिए गाइज अगर कल के दिन में नेगेटिव ओपन होता है तो आप वेट कर सकते हैं
एंट्री करने से, अगर पॉजिटिव ओपन होता है तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। चांसेस है कि ये पॉजिटिव कंपनी जो है सो डबल शेयर जो है डबल
ओपन हो सकता है, क्योंकि पैटर्न बन रहा है और जब भी ऐसा पैटर्न कंपनी यहाँ से जो है सो अच्छी पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिलता है।
बनता है गाइस
तो इसलिए गाइज।
देखना ये कल कैसा परफॉर्म करता है शेयर। तो हम लोग जो वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.